हेलो फ्रेंड्स होम कुकिंग एंड गार्डेनिंग में आप सभी का स्वागत है आज मैं संड्राय गोबी की सबजी कर डिस लेकर आई हूं यह बहुत ही अमेजिन सबजी है संड्राय सबजी बनाने का रीजन होता था कि बारिस के सिजन में सबजीयां बहुत महंगी हो जाती और मेरी माँ दादी नानी लोग मार्केट से सबजीयां खरीकर जब सश्थी घ्रम देखा कर यह बहुत से कर लेटीटी तु आज भी में बनाना सुरू करती हूं संड्राय सबजी दें उसके पहले मेरे चैनल मेरे मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें हैं तो आप य ने यह वह खास इंग्रिडियन जिसकी मैं सब्समाइ बनाने वाली हूं यह जब होने के बाद ब्राउन कलर हो इस तरह से बनाने नहीं जरता है तो इसे बनाने से पहले इसे उबालना होता है मैं इसे बड़े बरतन में गोवी ले ली हूँ और मैं इसमें पहुँ सारा थोड़ा पानी डाल दूँगे इसे उबालूंगे ग्यास पे उबालने के बाद जो यह जो चोटी चोटी गोभी है और साइज में डबल हो जाएगी फ्रेंच देख सकते हैं इसमें उबाला गया अब मैं इसे धक कर 5 मिनद के लिए और पकाऊंगे तो फ्रेंच गोभीयों को मैंने 5 मिनद तक उबाल दिया अब मैं ठंडे होने के लिए रख देती देखिए यह बल गी अब साइज में डबल भी हो गया सभी अब मैं इसे सब्जी बनाऊंगी गोभी को मैं ठंडे पानी से धो दी हूं इसे मैं एक एक पीस को जो है इस तरह से चोटे-चोटे टुकड़े में देखिए चोटे- अब मैं इसमें ऑल डालूनगी का उच्टे-चोटे 1 टेबल स्पून एक गरेज माने के घूते-चोटे पाइज लालंगी खायश में और अब मैं इसमें डालूंगी आफ अब मैं इसमें आपके स्पून जीरा एक्सुभी लाल मीड है एक तेज-पत्ता तोड़ी से हीम, अब मैं इसमें डालूगी प्याज, प्याज को ब्राउन होने तब फ्राइ करोंगी, तो देख सकते हैं प्याज हलका ब्राउन हो गया है, अब मैं प्याज के टेस्ट के हिसाब से नमक और हदी डालूगी, याद मैंने 1 पॉर्ट टी स्कून ख़डी लिया है और 1 पॉर्ट टी स्पून मैंने नमक भी डाला है, अब मैं इसे तोड़ा फ्राइ करोंगी, दो मिनट तक मैंने प्याज को फ्राइ कर लिया है, अब मैं इसमें पोभी डालूगी, याप देख सकते हिसे मैंने छोटे-चोटे पीस में तोड़ लिया है, मैं इसमें तक फ़्राइ करूंगी आपर लिए फ्लेम मिडियम कर दिया है आप में इसे धवकर पांच मिनट तक पकाऊंगी तो फिर्ट्स पांच मिनट भो गया है तो पिज़ार अब मैं इसमें मसाले डालोंगी पैल थ हल दी और डालोंगी डेश्ट टेस्ट्वबू पोड़ी के इसमें नमप में और डालोंगी तेस्ट के अब बड़ी बड़ी पाउडर हाफ टी स्पून हनिया पाउडर, हाफ टी स्पून ब्लैक पेपर पाउडर, अब मैं इसे पांच मिनट तक धाद कर और प्राइ करूँगी, तो फ्रेंट्स पकाते लिए मुझे पांच मिनट होके हैं, अब मैं इसमें खोड़ा सा पानी डालूगी, अंडेटेमिल के करीब मैंने इसमें पानी डाला, क्योंकि वह भी पैरे से थोई पकी हुई है, और अब मैं इसमें हाफ टी स्पून के करीब गरब मसाला पाउडर डालूगी, हलका ग्रेवी रखोंगी इसमें, और मैं इसमें ठक कर पांच से दस मिनट और पकाऊंगी, तो फ आप बार्बर बनाना चाहेंगे, इस सीजन में आप गोवी दूप में सुखाईए, संड्राइव गोवी की सबजी का मज़ा लीजिए, तो मेरे चैनल को लाइक और सेयर करना बिल्कुल भी न भूले, और कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर लिखें, ओके बाइ, थैंक यू जर फे उरूर जरूर धोवी का मेंट जरूर लिखेंगे, यूँ झाले, जरूर लिखेंगे, टिल्स बाइक पूले, भी धे पूले उरूर दोब।